दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है। आइए देखते हैं हिंदी साहित्य। हिंदी साहित्य में आज हम देखेंगे भारोपी परिवार। यह आपका जो स्रोत है वह सरस्वती पांडे और गोविंद पांडे की पुस्तक है। हिंदी भाषा एवं साहित्य का वस्तुनिष्ठ इतिहास पुस्तक का नाम है, वाचन स्वर उन्नीस। और यहाँ पे आइए देखते हैं भारोपी परिवार। क्रम से हम चल रहे हैं। बाकी आ, हिंदी साहित्य के लिए नेट जे एग्जामिनेशन के लिए इम्पोर्टेंट तो है ही, आपका पीजीटी टीजीटी बाकी सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। आइए देखते हैं भारोपी परिवार को और किन किन नामों से जाना जाता है। तो भारोपी परिवार को इंडो जर्मनिक आर्य परिवार, भारत हित्ती परिवार के नाम से भी जाना जाता है। आर्य हित्ती परिवार, आर्य परिवार और इंडो जर्मनिक। अगला पॉइंट क्या है, भारोपी परिवार की दस शाखाएं हैं जिन्हें ध्वनि के आधार पे सतम, बड़ा वाला स या फिर छोटा वाला स, शतम या फिर सतम और केंतुम दो वर्गों में बांटा गया है, सतम वर्ग और केंतुम वर्ग, केतुम वर्ग, केतुम या फिर केंतुम। और सतम वर्ग में आपका कौन कौन सा है आएगा, भारत ईरानी जिसे कि आर्य कहते हैं, बाल्टो इस्लामिक, भारत ईरानी आ, या फिर आर्य, दूसरा बाल्टो स्लाविक, तीसरा आर्मीनिया, चौथा अल्बानी या फिर इलिरियन इसे कहा जाता है। केतुम वर्ग में जर्मानिक, जर्मानिक यानी कि वही जर्मनी वाला जर्मनिक या ट्यूटानिक, केल्टिक, ग्रीक, तोखरी, हिटाइट और इटालिक। तो दस इसमें केतुम में, शतम में आपका चार। अब देखते हैं विभिन्न विद्वानों ने क्या कहा है। डॉक्टर गिरार्सन ने भारत ईरानी यानी कि आर्य की तीन उपवर्गों का उल्लेख किया है, ईरानी, दरद और भारतीय आर्य भाषा। ईरानी, दरद और भारतीय आर्य भाषा। ईरानी साहित्य का प्राचीनतम धर्म ग्रंथ अवेस्ता है और अवेस्ता कब का है, सातवीं सदी ईसा पूर्व का है, सातवीं शताब्दी यानी सात सौ ईसा पूर्व के आसपास का है। अवेस्ता का अर्थ होता है शास्त्र। अवेस्ता को बैक्टीरिया की राजभाषा होने के कारण प्राचीन बैक्टीरिया भी कहा जाता है। कुछ लोग भूलवश अवेस्ता को जिंद भी कहते हैं। तो अवेस्ता को बैक्टीरिया की भाषा होने के कारण प्राचीन बैक्टीरियम भी कहा जाता है और कुछ लोग भूलवश अवेस्ता को जिंद भी कहते हैं। अवेस्ता का अर्थ क्या होता है, शास्त्र। आगे है महाकवि फिरदौसी का शाहनामा ईरान का राष्ट्रीय महाकाव्य है। तो ईरान का राष्ट्रीय महाकाव्य शाहनामा है और इसके लेखक कौन है, फिरदौसी। ईरानी भाषाओं का वंश वृक्ष निम्न ढंग से प्रस्तुत किया गया है। वंश वृक्ष यानी कि आपका जो उत्पत्ति शाखा है उसको, तो ईरानी भाषा का इस प्रकार से है। ईरानी भाषा इसमें दो भाग, पश्चिमी और पूर्वी, और पश्चिमी में आपका मीडियम और सॉरी मीडियन और प्राचीन फारसी, और पूर्वी में आपका अवेस्ता और मोगदियन पामीर।
और उसके बाद अवेस्ता का अर्थशास्त्र होता है। अवेस्ता के अंतर्गत आपका बर्गिस्ता, पश्तो, पहलवी, देवारी, बलूची, ओसेटिक, कुर्दी, तो इतना बटा हुआ है। यह सब इम्पोर्टेंट है, उतना इम्पोर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी इसको देखना है। इसके बाद जो पहलवी है वह आपका हुज्वारेस और पाजद में बटा हुआ है और हुज्वारेस और पाजद को आधुनिक फारसी भाषा कहा जाता है। तो यह ईरान का मतलब ईरान का प्राचीन नाम फारस भी था, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। बाकी दरद शब्द का अर्थ क्या होता है? दरद शब्द का अर्थ होता है पर्वत। इसका प्राचीन नाम पैशाची प्राकृतिक भी है। इसके अलावा दरद शब्द का अर्थ पर्वत है और प्राचीन नाम पैशाची प्राकृतिक भी है, यह भी याद रखिए। पैशाची प्राकृतिक किसका नाम है? तो दरद का। दरद भाषाओं का क्षेत्र पामीर और पश्चिमोत्तर पंजाब है। पामीर का पठार वाला क्षेत्र और पश्चिमोत्तर पंजाब, पश्चिम और उत्तर पंजाब। दरद उपवर्ग की भाषाएं कश्मीरी, सीना, चित्राली, काफिर और कोहिस्तानी आदि हैं। दरद उपवर्ग की प्रमुख उपभाषाएं कौन है? प्रमुख भाषाएं उपवर्ग की प्रमुख भाषाएं कश्मीरी, सीना, चित्राली, काफिर और कोहिस्तानी हैं। तो यह भारोपीय परिवार का वंशवृक्ष, जिसके अंतर्गत ईरानी भाषा आप देखा इसमें सतम और केतुम आते हैं। तो भारोपीय परिवार को एक अलग टॉपिक के रूप में इतना ही रखते हैं, बाकी अगले वीडियो में देखेंगे, अगले पार्ट में देखेंगे भारतीय आर्य भाषाएं और उसमें प्राचीन आर्य भाषा देखेंगे जो कि 2000 ईसा पूर्व से 500 ईसा पूर्व तक रही है। तो कैसा लगा ज़रूर बताइए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक शेयर भी कीजिए। जय हिंद, जय भारत।